हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक हो। तो गाइस मेरा नाम है अविनाश और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं roadmap of coding के बारे में। गाइस बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड से आते हैं, बट उनका इंटरेस्ट होता है या तो मुझे software engineer बनना है, या फिर मुझे बैक एंड इंजीनियर बनना है, या फिर मुझे सॉफ्टवेयर डोमेन में जाना है। बट गाइस बहुत सारी प्रॉब्लम्स उनके सामने आती हैं, उनको रोड मैप्स नहीं मिलते हैं एक्चुअल कि उन्हें क्या पाथ फॉलो करना है। तो गाइस आज की वीडियो सभी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ गूगल का लॉन्च किया हुआ एक प्लेटफॉर्म जो कि है Tech Dev Guide के नेम से। और गाइस यहाँ पे आप अपनी टेक्निकल स्किल्स को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हो, क्योंकि गूगल ने खुद का roadmap लॉन्च किया है स्टूडेंट्स के लिए जो कि सी एस से नहीं है बट वो coding सीखना चाहते हैं। So guys make sure video को एंड तक वॉच करना, वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो बिना टाइम वेस्ट की वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, ताकि फ्यूचर में ऐसी कोई वीडियो आए तो आपसे मिस ना करो। तो गाइस चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। सो गाइस मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करते हो आप डायरेक्टली इस पोर्टल पे आ जाओगे, और यहाँ पे आपको सबसे पहले मिलता है grow your technical skills with Google. And definitely Google के ऊपर हम ट्रस्ट कर सकते हैं, क्योंकि पिछले दो साल से जब से ऑलमोस्ट पैंडमिक सिचुएशन स्टार्ट हुई है, हमने हर चीज़ ऑलमोस्ट गूगल से सीखी है। तो मेक श्योर आप इस चीज़ को डेफिनेटली ट्राई ज़रूर करना एक बार, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अगर आपको देखिए सिंपली सबसे पहला जो ऑप्शन मिलता है न्यू टू computer science, आप इस पर क्लिक करते हो। अगर आप computer science से नहीं हो तो आपको बेसिकली नहीं पता होगा कि computer science है क्या। इसके लिए आपको यहाँ पे एक वीडियो ट्यूटोरियल मिलता है, आप सिंपली इस पर क्लिक करते हो कि आपको रीडायरेक्ट करेगा यूट्यूब पे, और यहाँ पे आपको एक वीडियो मिलती है जिसमें आपको पता चल जाएगा कि बेसिकली computer science होती है। बैक टू द पोर्टल, आपको यहाँ सेकंड मिलती है कि हिस्ट्री क्या रही है इनकी। और अगर बात करें how to start coding, तो गाइस इसके लिए आपके पास दो वीडियोस अवेलेबल हैं, आप वीडियोस को चेकआउट कर सकते हो। और अगर आपको पढ़ना पसंद है वीडियोस देखने की जगह, तो आप सिंपली यहाँ पे क्लिक कर सकते हो और आप इन ब्लॉग्स को भी पढ़ सकते हो। तो गाइस बहुत ज़्यादा हेल्पफुल चीज़ें हैं ये। और यहाँ पे आपको फ्री ऑनलाइन रिसोर्सेज भी मिल जाते हैं, लाइक आपके गूगल जावा स्क्रिप्ट का कोर्स मिल जाता है, पाइथन का कोर्स मिल जाता है, जावा का फ्री कोर्स, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हो आपको intro to iOS app development में भी आपको कोर्सेज मिल जाते हैं। ये फ्री कोर्सेज हैं, यहाँ पे आपको कुछ भी पे नहीं करना। मैं क्यों कह रहा हूँ इसे बेस्ट प्लेटफॉर्म, क्योंकि गाइस देखो गूगल वही चीज़ें सजेस्ट कर रहा है जिस पे लोग ट्रस्ट कर रहे हैं, बहुत सारे लोग ये चीज़ें चेकआउट कर रहे हैं, इसलिए गूगल इन्हें यहाँ पे शो कर रहा है आपको। अब अगर हम आए अपने मेन होम पेज पे, तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, Foundation of programming पे। गाइस Foundation of programming क्या है? बेसिकली वो चीज़ें जो कि आपके programming में इंक्लूडेड हैं, वो कोई भी लैंग्वेज आप सीखो, ये चीज़ें आपको हमेशा सीखनी पड़ेंगी। अब जैसे टॉपिक्स हैं, हमें हमें लेफ्ट साइड में टॉपिक सारे मिल जाएंगे। वेरिएबल्स एंड ऑपरेटर, ये आप किसी भी programming लैंग्वेज जाओ आपको ये चीज़ें सीखनी पड़ेगी कि कैसे वर्क करती हैं। तो लाइक वेरिएबल टू ऑपरेटर है, यहाँ पे आपको वेरिएबल्स होती क्या एक्चुअली, इसके लिए सिंपली आपको एक वीडियो मिल जाती है, आप वीडियो भी वॉच कर सकते हो। और अगर आपको वीडियो नहीं देखनी है तो यहाँ पे आपको इंटरेक्टिव ट्यूटोरियल्स मिलते हैं। और इसके बाद आप सपोज वेरिएबल की वीडियोस देख लेते हो, आप इंटरेक्टिव ट्यूटोरियल्स फॉलो कर लेते हो, आपको coding क्वेश्चंस भी दिए जाएंगे। ये सबसे बेस्ट चीज़ लगी मुझे इस प्लेटफॉर्म की।
पहले क्या होता था, हम एक जगह से पढ़ते थे और प्रैक्टिस करने के लिए दूसरे प्लेटफॉर्म पे जाते थे, बट यहाँ पे अब ऐसा नहीं होगा, आपको एक सारे चीज़ों के लिंक एक जगह पे मिलेंगे। सपोज़ आपने इन चारों को फॉलो कर लिया, इन चारों को कंप्लीट कर लिया, आप सिंपली coding क्वेश्चन पे क्लिक करते हो, ये आपको रीडायरेक्ट करेगा और यहाँ पे आप अपनी coding टेस्ट कर सकते हो। बहुत ही ईजी टाइप का क्वेश्चन है, वैसे ही आप कर सकते हो, बट आपको ये चीज़ें पहले फॉलो करनी पड़ेंगी। अगर आप बिगिनर हो तो सीरियसली ये बहुत ही बेस्ट प्लेटफॉर्म है आपके लिए। और अब यहाँ पे अगर बात करें आपकी इफ़ स्टेटमेंट, लूप्स, ये सारे टॉपिक्स के लिए भी आपको सेम मिल जाएगा। रीडिंग मटेरियल भी मिलता है आपको सी प्लस प्लस जावा का। अब आते हैं फंक्शंस के ऊपर। फंक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर कोई भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेशन programming में आप जाना चाहते हो। अब यहाँ पे आपको सिंपली वही चीज़ें दिख रही होंगी कि अगर आपको वीडियो से सीखना है तो आप वीडियो सीख सकते हो, अदरवाइज़ आपको रीडिंग मटीरियल भी मिल जाएगा। रीडिंग मटीरियल कंप्लीट करने के बाद आप देख सकते हो आपको coding क्वेश्चन भी मिलते हैं। और गाइस अब यहाँ पे जो मुझे इसके बाद सेकंड बेस्ट पॉइंट लगा इस पोर्टल का, दैट इज़ programming लैंग्वेजेस. आप अपनी मनचाही लैंग्वेज के अकॉर्डिंग कर सकते हो। सपोज़ आपको सी प्लस प्लस में सीखना है, आप सिंपली सी प्लस प्लस पे टिक करो और आपको यहाँ पे जितनी भी चीज़ें मिलेंगी वो सी प्लस प्लस से रिलेटेड ही मिलेंगी। So that how it works.
तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बात करना चाहूँगा Domain Racer डॉट कॉम के बारे में।
जो कि बेसिकली आपको डोमेन और वेब वेब होस्टिंग से रिलेटेड बहुत सारी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आपको खुद के लिए डोमेन लेना है तो आप Domain Racer डॉट कॉम को चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको हर टाइप का डोमेन अच्छे और जेन्युइन प्राइसेस पे अवेलेबल हो जाएगा। अगर डोमेन के साथ आप वेब होस्टिंग भी लेना चाहते हो तो आप सिंपली इनकी वेब होस्टिंग भी ले सकते हो। अब यहाँ पे जो आपको होस्टिंग प्लान्स मिलते हैं वो चार बेसिकली प्लान्स लॉन्च किए हैं Domain Racer डॉट कॉम ने। बेसिक से लेके एडवांस आपको प्लान मिलते हैं। बेसिक प्लान आपका fifty nine rupees per month से स्टार्ट होता है और एडवांस प्लान आपका twenty two forty nine rupees per month का होता है। अब अगर बात करें, मैं मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन रहती है हमेशा पर्सनल के लिए या फिर सिल्वर के लिए, क्योंकि अगर आपको खुद का बिजनेस करना है तो ये दोनों बहुत ज़्यादा बेस्ट होते हैं। लेकिन यहाँ पे डिफरेंस क्या है आपको पर्सनल में और सिल्वर में, यहाँ सिर्फ एक डिफरेंस होता है कि आपको यहाँ पे सिंगल वेबसाइट होस्ट कर सकते हो और सिल्वर वाले में आप थ्री वेबसाइट्स को होस्ट कर सकते हो इसी सिंगल होस्टिंग के उस पर कॉस्ट पे। ये चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करती है अगर आप मल्टीपल बिजनेस रन करना चाहते हो, मल्टीपल वेबसाइट बनाना चाहते हो। और यहाँ पे आपको अनलिमिटेड एस एस डी स्टोरेज मिलती है। यहाँ पे सब कुछ हर चीज़ ऑलमोस्ट सेम है, आपकी अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, लाइट स्पीड टेक्नोलॉजी है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हर चीज़ आपको सेम मिलती है। बट अगर आप एक बेसिक प्लान लेते हो वो सिर्फ उसलिए होगा कि आप इस चीज़ को समझना चाहते हो कि बेसिकली डोमेन कैसे काम करता है, होस्टिंग कैसे काम करती है। एडवांस प्लान मैं सिर्फ उन लोगों को रिकमेंड करता हूँ जो फ्रीलांसिंग रिलेटेड काम कर रहे हैं या जिनको मल्टीपल वेबसाइट की ज़रूरत होती है, वो ही एडवांस प्लान ले। लेकिन यहाँ पे बेनिफिट बहुत सारे हैं, जैसे आपको फ्री डोमेन मिल जाता है एक, आप अनलिमिटेड होस्टिंग, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को होस्ट कर सकते हो, ऑल फीचर सिल्वर पैक के मिलते हैं। सो और इन्फॉर्मेशन के लिए आप Domain Racer डॉट कॉम को चेकआउट कर सकते हो। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, सो मेक श्योर आप एक बार जरूर चेकआउट करना। और अगर आपको वेब होस्टिंग की नीड है तो आप यहाँ से वेब होस्टिंग ले सकते हो। तो गाइस अगर अब हम बात करें अपने नेक्स्ट टॉपिक की, तो उसके लिए हम चलते हैं अपने होम पेज पे और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ हमारा नेक्स्ट टॉपिक है data structure and algorithm. Guys अगर आप एक software engineer बनना चाहते हो या फिर आप एक बैक एंड इंजीनियर बनना चाहते हो तो data structure is the most important part for you.
और आपको यहाँ पे सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे like map, dictionary, link list, tree, stack, queue, heap, graph, searching, sorting and recursion. Recursion के क्वेश्चन सबसे ज़्यादा मैंने फेस किए हैं। तो ये सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे quick intro to hash maps मिल जाता है आपको। यहाँ पे आप इसकी वीडियो देख सकते हो अगर चाहो तो, और अगर आपको वीडियोस नहीं देखनी है एज आई टोल्ड कि आप यहाँ पे इंटरेक्टिव ट्यूटोरियल्स देख सकते हो और उसके बाद प्रैक्टिस कर सकते हो। अब गाइस एक और चीज़ जो मुझे यहाँ पे अच्छी लगी, दैट इज़ एस्टिमेटेड टाइम। आप किसी भी चीज़ को यहाँ पे कर रहे हो तो ऐसा नहीं होगा कि आपको टाइम का अंदाज़ा नहीं होगा कि मुझे कितना टाइम लगेगा। आपको ऑलमोस्ट चीज़ों के नीचे आपको एक एस्टिमेटेड एस्टिमेशन मिल जाएगा कि आपको कितना टाइम लगेगा इन इसमें। और ये चीज़ बहुत ही बेनिफिशियल होती है। सपोज आप ट्री कर रहे हो, ये टॉपिक कर रहे हो, आपके पास टाइम नहीं है ज़्यादा, आपको यहाँ पता चल जाएगा कि मुझे दस मिनट वीडियो में देने हैं, बीस, दस से बीस मिनट मुझे रीडिंग में देने हैं और इतना ही टाइम मुझे यहाँ पे क्वेश्चन रिसॉल्व करने में देना है। सेम टॉप सेम चीज़ यहाँ आपको मिल जाती है। आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो और उसके अकॉर्डिंग अपने डेटा स्ट्रक्चर को कंप्लीट कर सकते हो। और गाइस अगर उसके बाद आते हैं हम अपने होम पेज पे और यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, that is most important interview preparation. Guys जितने भी लोग ये चीज़ें सीख रहे हैं डैम श्योर वो जॉब करने के लिए ही सीख रहे हैं, फ्रीलांसिंग के लिए ही सीख रहे हैं। और इसमें आती है आपकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, that is for your interview preparation. अगर आपको नहीं पता कि क्या चीज़ें मुझे पढ़नी है इंटरव्यू के लिए, गूगल आपको प्रोवाइड करता है कि आपको interview tips from Google engineers जो कि ऑलरेडी गूगल में वर्किंग हैं या रह चुके हैं software engineers. उसके बाद आपको यहाँ पे रीडिंग आर्टिकल्स भी मिल जाते हैं कि गूगल का हायरिंग प्रोसेस क्या है, आपको प्रिपेयर कैसे करना है इंटरव्यू के लिए, टेक्निकल इंटरव्यूज़ कैसे होंगे, और उसके बाद आपको गूगल के मॉक इंटरव्यूज़ भी मिल जाते हैं देखने को। सो गाइस ये सारी चीज़ें एक प्लेटफॉर्म पे गूगल ने देके बहुत ही अच्छा काम किया है। एंड सीरियसली मेरे को बहुत इफेक्टिव लगी ये चीज़। अब आपको यहाँ पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी मिल जाते हैं कि पहले जो क्वेश्चंस आए हैं इंटरव्यूज़ में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, पैटर्न क्या रहेगा, किस मतलब इनका जो कॉम्प्लेक्सिटी लेवल है वो क्या रहेगा, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे क्वेश्चन करने के बाद समझ आ जाएंगी। सो गाइस आई होप आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, तो मेक श्योर आप इसे चेकआउट जरूर करना। सो बस गाइस आई होप आपके लिए प्लेटफॉर्म हेल्पफुल रहे और आपको कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, tata, bye bye.